कोविड 19 के चलते जहां पूरे विश्व में एक और निजी अस्पताल चोखी कमाई में लगे हैं, वहीं पटियाला स्थित अमर अस्पताल मरीजों हेतु वरदान साबित हो रहा है। उक्त उदाहरण उस समय देखने को मिला जब पटियाला निवासी सुमित सिंगला, जो वर्तमान में पंद्रह वर्षों से mini Bharat pharma hub Baddi Himachal में रह रहे हैं, ने बताया कि उनके पिता 80 वर्षीय प्रेमचंद सिंगला, जो गत 25 सितंबर को छाती जाम होने व शुगर लेवल निम्न होने के कारण अस्पताल में भर्ती हुए थे। उनकी अच्छी देखरेख, संभाल, डॉक्टर, नर्सों व परिवार के सहयोग के चलते डॉक्टरों और नर्सों की मेहनत से उन्हें नया जीवन मिला। इससे यह चरितार्थ होता है कि असल में डॉक्टरों को जो समाज भगवान मानता है, इसमें कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। यह बात उक्त उदाहरण से देखने को मिलती है। जानकारी देते हुए अपने पिता को घर सकुशल लौटाकर पटियाला निवासी मिनी भारत फार्मा हब बद्दी में दवाई उद्योग चलाने वाले क्यूरेटेक ग्रुप व एंटी करप्शन ऑफ इंडिया के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष सुमित सिंगला ने बताया कि अस्पताल संचालकों ने एक अच्छा उदाहरण पेश किया है, जहां एक और पटियाला प्रशासन द्वारा उक्त अस्पताल कोविड मरीजों के लिए कोविड सेंटर बनाया गया है। यहां जाने से भी लोग डर रहे हैं, परंतु उनके अस्पताल में रहने के करीब पंद्रह दिनों में सैकड़ों की संख्या में कोविड 19 पाए गए मरीज इस अस्पताल से ठीक होकर लौटे हैं। यही नहीं, यहाँ एक भी मरीज की मौत नहीं हुई है। एक और जहां लोग कोविड 19 के डर से अस्पतालों में जाने से डर रहे हैं, वहीं उक्त अस्पताल में मरीजों की अच्छी देखभाल हो रही है। सिंगला ने बताया कि लोग कोविड 19 से न घबराएं व अपने मन से भी यह धारणा निकाल दें कि मरीजों की अस्पताल में देखभाल नहीं कर रहे हैं। अस्पताल में जाकर लोग स्वस्थ होकर लौट रहे हैं। लोगों को जरूर अस्पताल जाकर अपना चेकअप करवाना चाहिए। उन्होंने अस्पताल के वरिष्ठ चिकित्सक डॉक्टर संदीप गुप्ता, चेस्ट विशेषज्ञ न्यूरोसर्जन डॉक्टर हरमिंदर सिंह व डॉक्टर अमृत कौर का आभार जताते हुए कहा कि भविष्य में क्यूरेटेक ग्रुप उक्त अस्पताल प्रशासन के साथ मिल समाज सेवा में सहयोग के लिए सदैव तत्पर रहेगा। क्यूरेटेक ग्रुप के एमडी व Amit Singla social welfare society के अध्यक्ष सुमित सिंगला ने अस्पताल प्रशासन डॉक्टर अमृत कौर सहित समस्त स्टाफ को उनकी सेवाओं के लिए डायरी, मैगजीन, सैनिटाइजर वितरित कर सम्मानित किया। पीआरटीवी के लिए बीबीएन से शांति गौतम की रिपोर्ट।